उधारण बारा, बी, सेक, सत्तर अंच, बटा, कोशेक, बीस अंच, धन, साइन, उनसट अंच, बटा, कॉस, 31 अंच इसका मान हमें ज्याद करना है, सबसे पहले हम लिखेंगे, सेक, सत्तर अंच को हम लिखेंगे, सेक, नब्य अंच, रिण, बीस अंच, क्योंकि हम नब्य में से बीस को खटाएंगे, तो हमें सत्तर प्राप्त होंगा, तो हमने सत्तर अंच कीजिए स्थान पे, नब्य अंच, 20 लिखा, बटा, कोशेक, 20 धन, उसी तरह से पुना हम साइन के स्थान पर साइन लिखेंगे और 69 अंच के स्थान पर लिखेंगे, 90 अंच, 31 अंच, 90 में से 31 को कहीं हम घटाते हैं, तो हमें 69 मिल जाता है तो 69 के स्थान पर हम 90 अंच, 31 अंच लिखेंगे, बटा, कॉस, 31 अंच, बराबर क्योंकि हम जानते हैं कि सेक 90 अंच, रिण, थीटा, बराबर, कोशेक, थीटा होता है तो सेक 90 अंच, रिण, सेक 90 अंच, रिण, 20 अंच को हम लिखेंगे, कोशेक, कोशेक, 20 अंच यहां पर हमने सेक 90 अंच, रिण, थीटा का सूत्र लगाया है, जो कि कोशेक, थीटा होता है तो थीटा के स्थान पर हमारे पास 20 अंच है, तो यह बन जाएंगा अपना कोशेक, 20 अंच, इस सूत्र से बटा, कोशेक, 20 अंच, धन, उसी तरह से हम जानते हैं, साइन, 90 अंच, रिण, थीटा का मान होता है, कॉस थीटा तो यहाँ पर साइन, 90 अंच, रिण, 31 अंच, जो जाएंगा, कॉस, 31 बटा, कॉस, 31 बराबर, कोशेक, 20 अंच, बटा, कोशेक, 20 अंच, अंच और हर से कट जाएंगा, और यहाँ पर हमें एक प्राप्त होंगा, धन, पुना, यहाँ पर कॉस, 31 अंच, बटा, कॉस, 31 अंच, अंच और हर से कटेंगा, और हमें एक प्राप्त होंगा, बराबर, एक धन, एक बराबर, दो, यह हमारा, दिये गया प्रेशन का हल हुआ तो यह इस उधारण बारा के बी का हल है